Hello everyone, I am Ankita Dutta, Director of Prayaas Physics Classes, Dehradun.
Hello बच्चों, इस वीडियो में हम लोग डिराइव करने वाले हैं magnetic field at the centre of a circular loop using Biot Savart's law. ठीक है, ओके, सो यहाँ पर हमारे पास एक सर्कुलर लूप है जिसका रेडियस स्मॉल आर है एंड इसमें एक स्टेडी करंट फ्लो कर रहा है इन दी क्लॉकवाइज सेंस। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट चूज कर लिया है जिसके वजह से हम लोग magnetic field at the centre देख रहे हैं। सो डीएल वेक्टर का जो डायरेक्शन है ये हो जाता है आपका along the direction of current. ठीक है, तो इस एलिमेंट में करंट ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है तो डीएल वेक्टर भी जो है आप, डीएल वेक्टर का भी जो डायरेक्शन है वो इसी डायरेक्शन में आ जाएगा। ठीक, अब बायोट सेवर्ट लॉ के अकॉर्डिंग अगर आपको डायरेक्शन किसी भी पॉइंट पर पता लगाना है तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको एलिमेंट से आप पॉइंट के तरफ एक वेक्टर बना दीजिए जिसे हम लोग कॉल कर देंगे आर वेक्टर। तो डीएल वेक्टर क्रॉस आर वेक्टर जब आप करेंगे तो आप देख रहे होंगे कि आपका थंब जो है वो इनटू द स्क्रीन पॉइंट कर रहा होगा। सो, यहाँ पर इस छोटे से एलिमेंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है at the centre it is into the screen. ठीक है, सिमिलरली अगर आप कोई भी एलिमेंट चूज कर ले, यहाँ पर भी अगर आप कोई एलिमेंट चूज करते हैं तो डीएल वेक्टर का डायरेक्शन टुवर्ड्स राइट हो जाएगा एंड आर वेक्टर जो है it will be directed towards the centre. ठीक है, तो DL vector cross R vector again आप अगर करेंगे तो वो वापस से आपका इनटू द स्क्रीन ही पॉइंट करेगा। यानी कि अगर आप कोई भी एलिमेंट चूज कर ले, हर एक एलिमेंट की वजह से magnetic field at the centre जो है वो इनटू द प्लेन ही रहेगा। ठीक है, सो यहाँ पर हम लोग सिंपली क्या कर लेंगे, इस एलिमेंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड आएगा उस मैग्नीट्यूड को हम लोग डायरेक्टली इंटीग्रेट कर देंगे, क्योंकि सारे ही एलिमेंट की वजह से मैग्नेटिक का फील्ड का जो डायरेक्शन है एट द सेंटर वो इनटू द प्लेन ही आ रहा है। ठीक है, सो यहाँ पर हमारा डीबी का वैल्यू क्या आ जाएगा, डीबी बराबर हो जाएगा mu naught by four pi I D L sine of 90 degree upon R square. आपका ये जो साइन ऑफ थीटा होता है, यहाँ पर थीटा क्या होता है, it is the angle between D L vector and R vector. और आप ये देख सकते हैं कि डीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच में एंगल जो है वो 90 डिग्री है, इसलिए मैंने यहाँ पर साइन ऑफ 90 डिग्री लिखा। ठीक है, तो ये बराबर आ जाएगा आपका simply mu naught I D L upon four pi R square के। एंड यहाँ पर नेट मैग्नेटिक फील्ड के लिए जो है हम लोग डीबी को इंटीग्रेट कर देंगे। सो, यहाँ पर जो भी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन करा है वो मैंने लिख दिया है, आप स्क्रीन को पॉज करके लिख लीजिए। And B can be written as integration of D B. D B हमारा आ गया था mu naught I D L upon four pi R square, है ना। अब जो है यहाँ पर mu naught I by four pi R square ये कांस्टेंट है, है ना। Mu naught by four pi तो कांस्टेंट है ही। लूप में भी एक स्टेडी करंट फ्लो कर रहा है और आर जो है वो रेडियस ऑफ द लूप था, तो ये सारे टर्म्स ही हमारे कांस्टेंट है। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, ये कांस्टेंट्स को बाहर निकाल देंगे इंटीग्रेशन के। तो ये आ जाएगा mu naught I by four pi R square बाहर and integration of D L, ठीक। अब यहाँ पर इस तरीके से अगर डी एल को इंटीग्रेट करेंगे हम लोग अलोंग द लूप, तो हमारे को क्या मिल जाएगा, सरकमफेरेंस ऑफ द लूप, ठीक है। सो यहाँ पर क्या आ जाएगा, बी बराबर mu naught I by four pi R square, D L का इंटीग्रेशन जो है वो हो जाएगा आपका टू पाई आर, ठीक है। सो यहाँ पर से आपका टू पाई और ये कैंसिल होगा तो नीचे टू बचा, आर और एक आर कैंसिल हो गया। सो यहाँ पर आपका मैग्नेटिक फील्ड क्या आ जा रहा है, ये आ जा रहा है आपका mu naught I by two R, है ना, and it is directed into the plane, ठीक है। एंड फॉर एन लूप्स क्या हो जाएगा, for n loops simply B बराबर जो है n times of mu naught I by two R हो जाएगा, ठीक है। सो सो इसी के साथ हमारा ये DERIVATION कंप्लीट होता है। आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट आता है then feel free to contact us, we will be very happy to help you. Bye bye बच्चों, टेक केयर।